Hello friends, so we are going to start a new chapter, तो आपको ये स्क्रीन पर क्या दिखाई देड़ा है, एक खुबशूरत सहर का रात का हसीन नजारा, और ये फिगर देखके, ये फोटो देखके आप समझ गया होंगे, कि हम कौन सा चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, चाप्टर इस एलेक्टरिस सिटी, ए ये मुझे बताने की जरुवत नहीं है, अगर एलेक्टरिसिटी ना हो, तो ये खुबसुरत दीखने वाला सहर, बिलकुल डार्क हो जाएगा, बिलकुल डार्क, हम इतने सारी चीजे यूज करते हैं अपनी लाइफ में, और उन सब में एलेक्टरिसिटी का यूज होता है, अगर हम एक torch जलाते हैं तो उसमें एलेक्टरिसिटी है, रूम में बल्व जलता है तो उसमें एलेक्टरिसिटी है, हम computer यूज करते हैं तो उसमें एलेक्टरिसिटी है, हम mobile यूज करते हैं उसमें एलेक्टरिसिटी है, किचेन में आपकी मम्मी mixer grinder यूज करते हैं तो उसमे अब टेलीवेजन देखते हो, रेफ्रिजरेटर है, वाशिंग मशीन है, हर चेक अलेक्रिसिटी है, वालत विदाउट अलेक्रिसिटी, इस इंपॉसिबल टु इमाजिन लाइफ, तास वाई, वी अगुएं टु स्टेडी दिस चैप्टर कॉल अलेक्रिसिटी, इससे पहले कि हम अलेक्रिसिटी की बात करें, हमें थुरा चार्ज के बारे में समझना पड़ेगा, तो ऐसा तो हमने पहले पढ़ा है कि जो matter होता है, जो substances होते हैं, objects होते हैं, उनमें protons होते हैं, electrons होते हैं, और neutrons होते हैं, जो protons होते हैं, उन पर कैसा charge होता है, ये भी हमने देखा है, कैसा charge होता है, protons पर positive charge होता है, electrons पर कैसा charge होता है, negative charge होता है, और neutrons पर कोई भी charge नहीं होता एक प्रोटोन पर कितना चार्ज होता है? वन प्रोटोन एक प्रोटोन पर चार्ज होता है 1.6 और जैसे न्यूत्रावं की हमने बात कि उसने पर तो कोई चार्ज होता ही फिर यह भी हमें पता है कि अगर दो पॉजिटिव चार्ज हो ठीक है पास पास दो पॉजिटिव चार्ज हो पास पास तो ये दूनों एक दूसरे को क्या करते है रिपेल एक दूसरे को दूर धक्का देते हैं, अगर दो निगेटिव चार्ज हो पास-पास, तो ये दुनों भी क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपल करते हैं, दूर धक्का देते हैं, लेकिन एक निगेटिव चार्ज और एक पॉजिटिव चार्ज हो तो क्या होता है, ये दूनों दूसरे को attract करते हैं, पास-पास घीचते हैं, ठीक है, तो जो like charges होते हैं, मतलब same type के charge, positive-positive या negative-negative, तो वो क्या करते हैं, repel, unlike charges, sorry, like charges, like charges, repel, और unlike charges attract, अब हम देखिंगे, conductors किसको बोलते हैं, और insulators किसको बोलते हैं, ठीक है, हमार पास ये कोई object है, कोई matter है, कोई substance है, उसमें बहुत सारे electrons होंगे, जो मैंने green dots से represent किये हैं, बहुत सारे protons भी होंगे, ठीक है, होने को तो बहुत सारे neutrons भी होंगे, बट neutrons की बात हम नहीं कर रहे हैं, आप सोचे क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उन पे तो कोई charge होता ह ही नहीं है, तो अभी इस chapter में हम थोड़ा charge के बाड़े में बात करना चाह रहे हैं, इसलिए neutrons के बाड़े में बात नहीं कर रहे हैं, ठीक, अब talking about protons first, ये जो protons होते हैं, ये fixed होते हैं, क्या मतलब है fixed होने का, कहने का मतलब है ये जो proton है वो यहीं रहेगा, अगर वो matter के अ यहां पे तो यहीं रहेगा, ऐसा नहीं हो सकता है कि यह यहां चला जाए, ऐसा नहीं हो सकता है कि वो यहां चला जाए, यह सब नहीं चलेगा, जो proton होता है, वो fixed होता है, जहां पे है, वहीं रहेगा, इसलिए हमने लिगा है, protons are fixed, what about electrons, क्या electrons ही fixed होते हैं, अब यहां कंड़क्टर और इंसुलेटर तो कंड़क्टर्स क्या है अगर यह जो एलेक्ट्रॉन है वो फ्रीए मूव करने के लिए फ्रीए मूव करने के लिए अगर ऐसा है तो यह सबस्टैंस जो है वो क्या कहलाएगा कंड़क्टर लिकिन अगर यह एलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है हर जगा जाने के लिए तो यह सबस्टैंस क्या कहलाएगा इंसुलेटर तो मैंसा लिख सकते हैं कि कंड़क्टर्स क्या है एक्ड़क्टर्स में इलेक्ट्रॉन्स आर फ्री टु मूव एनिवेर कंड़क्टर्स मे Electrons are not free to move anywhere inside matter तो समझ के Conductors कैसे चीज होती है और Insulator कैसे चीज होती है जिसे कर मैं आपक कुछ example दूँ तो Conductor के example होते हैं Iron Iron जो है उसमें जो Electrons होते हैं वो free होते हैं मोग करने लिए That is an example of Conductor, Almonium Copper, Copper तो बहुत ही अच्छा Conductor माना जाता है अगर हम Insulator के examples की बात करें तो Plastic, Wood यह सब जो चीज होते हैं इन में जो Electrons होते हैं वो free नहीं होते हैं मोग करने के लिए तो उनको क्या बोलते हैं Insulators In fact जो भी Metals होते हैं, Metals वो Conductors होते हैं, Metals are Conductors Metals किन को बोलते हैं आप समझते होंगे, जैसे Iron जो है वो एक Metal है, Almonium भी एक Metal है, Copper भी एक Metal है जितने ही Metals होते हैं, वो क्या होते हैं Basically, Conductors होते हैं जैसे यह Image आप देखें, यह Wire है जो आपने घरों में देखा होगा उसको आपने कभी काटा वाटा भी होगा तो आपने देखा होगे, अंदर यह जो न, Copper होता है, Copper, Copper wires Copper जो हो क्या है, Conductor और उसके रॉंड यह जो Colorful Plastic Coating है, Colorful Plastic Coating या Plastic Cover, वो क्या होता है, Insulator, Insulator In fact, यह जो है, वो भी क्या है, Insulator, वो भी Plastic Cover है और Insulator यह भी आपने देखा होगा तो यह जो यहाँ पे दिख रहा है आपको, यह Copper है, यह तीन जो Pins दिख रहे है, Metal के Pins है, Actually Copper के Pins होते है, Generally है, Copper के वो Conductor है, और यह जो Cover आपको दिख रहा है, Plastic है, वो क्या है, Insulator अब हम देखेंगे Electric Current क्या होता है, देखें, Water Current अगर मैं बोलूँ आपको, Water Current तो आप समझ जाएंगे उसका मतलब, Water Current जिसे यह wealthy है, इसमें आप देख सकते हैं, पानी जो है वो नीचे की तरफ Age Flow कर्जा कर रहा है, यहिए नि जो जब Water Flow करता है, तो हम क्या बोलते ही, कि हमारे पास Water Current है, जो Water Flow करता है तो हम बोलते है, Water Current है, वैसे इस chapter में हम चार्ज की बात कर रहे हैं तो जैसे अगर हमारे पास बहुत सारा positive charge है और आप suppose करें ये सब कर इस सब इधर flow कर रहे हैं इधर की तरफ move कर रहे हैं एक ही direction में flow कर रहे हैं या move कर रहे हैं ठीक है तो इस flow को हम बोलेंगे electric current तो water के flow को जैसे हम बोलते है water current वैसे charge के flow को हम बोलते है charge current या फिर electric current पॉजिटिव चार्ज अगर फ्लो कर रहा है तो भी हम बोलते है electric current है और अगर हमारे पास बहुत सा negative charge है और वो फ्लो कर रहा हूँ तो भी हम क्या बोलेंगे, electric current है, समझ गए होगे, electric current किसको बोलते हैं, तो हम बोसकते है, electric current is flow of charge, that can be positive charge as well as negative charge, दूसरी बात, अगर positive charge flow करता है, जैसे कि इस direction में flow कर रहा है positive charge, तो हम बोलते है, electric current इस direction में, electric current इस direction में, right कि दरभा है, और current को हम सिंबल आई से direction करते है, electric current right side में, लेकिन जब negative charge right की तरभ flow करता है, तो हम बोलते है, electric current जो है, वो left side में, left side में, तो this is a very important point, हम इसको लिख लेते हैं, if positive charge flows, the positive charge flows, direction of electric current is same as direction of flow of charge, ठीक है, और वैसे ही हम लिख लेंगे, if negative charge flows, direction of current is opposite to direction of flow, ठीक है, तो positive charge अगर right की तरभ है, flow कर रहा है, तो हम बोलेंगे current भी right की तरभ है, लेकिन negative charge अगर right की तरभ flow कर रहा है, तो हम बोलेंगे electric current जो है, वो left की तरभ है, चलो मैं आपसे एक छोड़ा तक question पूछता हूँ, question यह है, can electric current, जिसको हम आई से denote करते है, can electric current flow in insulator, insulator जो हमने देखा है क्या होता है, क्या उसमें electric current flow कर सकता है, insulator examples, wood or plastic, क्या wood or plastic में current flow कर सकता है, बताएं आप, सोचें, क्या लगता है आपको, just a no, the answer is no, क्यों नो, क्योंकि हमने देखा था कि insulator में जो protons होते हैं, वो fixed होते हैं, ठीक है, और जो electrons होते हैं, वो भी कैसे होते हैं, fixed, तो protons भी fixed हैं, और electrons भी fixed हैं, यानि कि ना positive charge move कर सकता है, यानि flow नहीं कर सकता, और ना ही electron जो negative charge है, वो move कर सकता है, मतलब flow नहीं कर सकता, तो insulator के अंदर ना positive charge flow कर सकता है ना negative charge, तो कोई charge flow नहीं कर सकता, इसलिए हम बो सकते है, insulator के अंदर current flow नहीं हो सकता है, I hope you understand, conductor इक बात करते है, क्या conductor के अंदर electric current flow कर सकता है बच्चो, सोची आप, सोची क्या लगता है, the answer is yes, क्यों yes, देखो, conductor के अंदर क्या होता है, protons, protons move नहीं कर सकता, तो flow नहीं करेगा, ठीक है, लेकिन what about electrons, हम लेका था, conductors वैसे substance होते है, जिसके अंदर जो electrons है, वो क्या कर सकते है, move, ये electrons flow करेंगे, electrons flow करेंगे, flow, इस तरीके से, conductors के अंदर, जिसके अंदर conductor के अंदर current होगा, electric current flow कर सकता है, चेक, तो this is very important point, कि insulator के अंदर electric current flow नह electrons, अब हम देखेंगे, electric current का formula क्या होता है, तो जैसे आप देखें, यहाँ positive charge flow कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे ऐसे एक मैं line बना देता हूँ, तो आप देखें, इस line से charge जो है, वो cross कर रहा है, positive charge, cross कर के इधर आ रहा है, इस line से, ठीक है, तो अगर मैं 1 second के लिए wait करूँ, तो कुछ charge यहाँ से cross कर के आ गया होगा, अगर मैं 2 second तक wait करूँ, तो कुछ और charge यहाँ से cross हो जाएगा, ठीक है, तो अगर मैं T time तक wait करता हूँ, T time तक, T time, T kuch भी हो सकता है, 1 second, 2 second, 3 second, कुछ भी, T time तक wait कर रहा हूँ, तो यहाँ से कुछ charge cross हो गया से Q, charge के लिए Q symbol य यह लाइन बनाई मैंने, T टाइम में यहां से Q चार्ज क्रॉस होके दूसरे साइड आ गया है, तो हम यहां पे बोलेंगे कि एलेक्ट्रिक करेंट जो है, that is Q डिवाइड बाई T, Q डिवाइड बाई T, वैसा है यहां पर भी, निगिटेड चार्ज ही फ्लो कर रहा है, तो हम बोलेंगे Q, और फिर Q और T को हम डिवाइड कर देंगे, तो जो क्वाणिटी आएगी उसको हम बोलेंगे एलेक्ट्रिक करेंट है, करेंट की जो यूनिट होती है, वो होती है एमपियर, जिसको सिंबल A से डिनोट करते हैं, जिससे एक कोश्चिन करते हैं, तो आपको ब निगेटिव चार्ज फ्लो कर सकता है, तो उसमें निगेटिव चार्ज फ्लो कर रहा है, तो अगर आपसे डारेक्शन पुछी जाए करेंट की तो आप किदर बताएंगे, बोलें किदर बताएंगे डारेक्शन करेंट की, निगेटिव चार्ज इदर फ्लो कर रहा है, तो करेंट की हम इधर बताएंगे opposite direction ठीक है okay now the main question is like this कि हमने यहाप एक line draw किया और हम 10 seconds तक wait कि हमने 10 seconds तक हमने 10 seconds तक यहाप खरे रहे है तो हमने देखा कि charge जो है वो इधर की तरफ जा रहा है तो हमने देखा कि 40 40 कूलम चार्ज जो है वो इधर चला गया 10 second में 40 कूलम चार्ज फो हमने बताना है current की value कितनी है बताएं आप कैसे करेंगे इसको तो हम यह formula use करेंगे अम लिगे current is going to q by p, ठीक है q की value कितनी है 40 और time की value कितनी है 10 seconds, इसको divide करने पर आ जाएगा हमारे पास 4, और current की unit होती है ampere, तो हम बोलेंगे current कितना है 4 ampere, और किस direction में है, पीछे कितरा, let's do one more similar question, NCRT book का question है यह, देखें क्या है, a current of 0.5 ampere, यह 4 ampere, is drawn by a filament of electric bulb for 10 minutes, find the amount of electric charge that flows through the circuit, देखें इसमें अभी थोड़े से complicated terms हैं, उस पर आप ध्यान न दे, मैं आपको question का मतलब समझाता हूँ, basically क्या है कि एक wire है कोई, कोई एक wire है, इस type से, ठीक है, और इसमे current flow कर रहा है, कितना current flow कर रहा है, देखें, आप 0.5 ampere, 0.5 ampere, ठीक है, तो मैं बताना है कि इस wire से कितन charge flow कर रहा है, इस wire से कितना charge flow कर रहा है, कितने time में, 10 minute में, 10 minute में, 10 minute में, इस wire से कितना charge flow कर रहा है, क्या करेंगे, बहुत simple है, अब वह formula यूज़ करेंगे, I equals to Q by T, ठीक है, तो हम देखें यहां से, कि I तो हमें पता है, I कितना दियावा है, 0.5 ampere, तो यहां 0.5 लिखें है, Q हमें पता करना है, ठीक है, और T कितना लिखेंगे, 10 minute में, 10 minutes, तो इसको second में convert करेंगे, तो हो जाएगा, 10 into 60 seconds, ठीक है, तो that will be 600 seconds, तो मैं आपे लिखेंगे 600, अब इसको हम solve करेंगे, तो we will get Q is equals to 0.5 into 600, that is 300, और charge की नूट क्या होती है, कुलंब, यह हमारा आयन से हो तो हमने देखा है कि current की unit जो है, वो क्या होती है, ampere, ampere, उसकी थोड़ी से और बात करेंगे हम यहाँ पे, तो suppose करो यह copper का wire है, ठीक है, और इसमें जो negative charge electrons है, वो इधर की तरफ flow कर रहे है, वो इधर की तरफ flow कर रहे है, यानि कि current जो हमारा वो इधर की तरफ flow कर रहे है, ठीक बात है, ओके, अब मैंने यहाँ पे एक line ड्रॉ की, तो यहाँ से charge इधर की तरफ जा रहे है, ठीक है, तो एक second हुआ अगर, मानलो, एक second time भीता, एक second, ठीक है, और कुछ ऐसा हो रहा है कि यहाँ से जो charge जा रहे है, वो एक कुलम का है, एक second में हमने देखा कि एक कुल and time is one second, one by one यहाँ जाएगा one ampere, ठीक है, तो इस situation को देख कि हम ampere को define कर सकते है, ampere को क्या define कर सकते हम, कि one ampere is the amount of, one ampere is the amount of current when one column charge flows in one second, ठीक है, बहुत सिंपल है, एक second में जब एक कुलम का charge flow करता है, तो हम बोलते है, one ampere का current है, one ampere is the amount of current when one column charge flows in one second, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूंगा, कई बार आपको ऐसा दियावा होगा, कि current is equals to 2m into a, ऐसे लिखा होगा, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब होता है, milliampere, milliampere, m stands for milli, तो अगर आपको current दियावा है, 2 milliampere, तो इसका मतलब होता है, current is 2 into 10 to the power minus 3 ampere, तो आप milliampere में कर करेंट दिया है, तो आप उसको ampere में convert कर सकते हो, कैसे, 10 to the power minus 3 से multiply करके, उसी तरीके से अगर i दिया हुआ है, 2 microampere, ऐसा symbol बना वा है, इसको बोलते है, microampere, microampere, ठीक है, 2 microampere for example दिया वाई, तो हम इसको लिखेंगे, 2 into 10 to power minus 6 ampere, ठीक है, तो कई पार questions में, इस तरह से milliampere या microampere लिखावा हो सकता है, तो आपको इसका मतलब समझना होता है, क्पोदें।